Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज हम लोग When Rusty Played Holi, ये चैप्टर टेन है, इसको हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। When Rusty Played Holi, Rusty किसी बच्चे का नाम है और वो कैसे होली खेला वो हम लोग जानेंगे इस चैप्टर में। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। होली आप लोग जानते होंगे, आप लोगों का पसंदीदा त्यौहार है, द फेस्टिवल ऑफ कलर्स। जब हम लोग जम के कलर्स खेलते हैं, होली का इंतज़ार करते हैं बहुत सारे बच्चे। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि कौन से कलर्स आपको ज़्यादा पसंद है होली के टाइम पे, और कौन से बच्चे ऐसे हैं जिनको होली में खेलना पसंद नहीं है। तो वैसे भी बच्चे इस चैप्टर में आपको देखने मिलेंगे जिनको कलर से बहुत डर लगता है और वो घर में छुप करके बैठ जाते हैं क्योंकि उनको बहुत डर लगता है कलर से, वहाँ पे भागा दौड़ी होता है ये सबसे। लेकिन ओवरऑल देखें तो ये जो फेस्टिवल है ये बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही इंजॉयबल होता है और हम लोग ब्रदरहुड को सेलिब्रेट करते हैं होली के ज़रिए भी, है ना, भाईचारे का संदेश देते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। Read this story about a group of children playing Holi. हम लोग इस स्टोरी को पढ़ेंगे जिसमें एक ग्रुप ऑफ चिल्ड्रन है जो होली खेलते हैं। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करते से पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। रणबीर एंड रस्टी, ये दो बच्चों का नाम है, रणबीर और Rusty. Moved round the hill and came down to the clock tower. वो लोग पूरे हिल के चारों ओर घूम करके क्लॉक टावर से नीचे की ओर वो आ गए। There the spring had really been declared open. और उस समय स्प्रिंग सीजन जो था, स्प्रिंग सीजन को ओपन कर दिया, डिक्लेयर ओपन कर दिया, मतलब घोषणा कर दिया सारे बच्चों ने, सब कोई ने कि अब सब कुछ गेम ओपन है, हम लोग होली स्टार्ट कर रहे हैं स्प्रिंग के सीजन में, है ना। Clouds of coloured dust rose in the air and spread. Clouds मतलब बादल, कलर डस्ट, जब हम लोग गुलाल उड़ाते हैं, जब हम लोग रंगों को उड़ाते हैं हवा में, तो क्या होता है, वो डस्ट की तरह, कलर डस्ट की तरह बादलों में उड़ने लगता है, वो क्लाउड बनने लगता है, कलर जैसा डस्ट, है ना, कलर का डस्ट बना हुआ है। रोज़, रोज़ माने गुलाब नहीं, रोज़ का जो रोज़ जो है मतलब ऊपर उड़ जाना, राइज का पास्ट फॉर्म है रोज़, मतलब हवा में जब हम लोग कलर को उठाते हैं, उड़ाते हैं, एक दूसरे पे फेंकते हैं, तो वो हवा में ऊपर उड़ जाता है, रोज़ कर जाता है, हवा में ऊपर उड़ जाता है और क्लाउड बनने लगता है जैसे तो, है ना, और पूरा बिखर जाता है, स्प्रेड हो जाता है हवा में। And jets of water green and orange and purple burst out everywhere. और चारों तरफ जेट्स ऑफ वाटर मतलब पानी का फव्वारा, कोई ग्रीन कलर का, कोई ऑरेंज कलर का, कोई पर्पल कलर का, चारों तरफ बर्स्ट करता है, मतलब चारों तरफ से फट रहा होता है, चारों तरफ से निकल रहा होता है, पिचकारी चल रहा होता है, कोई बाल्टी से पानी फेंक रहा होता है या रंग फेंक रहा होता है, इस तरह का। तो इस तरह का माहौल हो जाता है। चिल्ड्रन फॉर्म्ड ग्रुप्स, चिल्ड्रन बच्चे जो है वो ग्रुप्स बनाते हैं, अलग-अलग ग्रुप्स बनाते हैं अपने दोस्तों के साथ। They were armed Mainly with bicycle pumps और pumps made from bamboo stems from which colourful water spurted out. तो चिल्ड्रन जो है आपस में ग्रुप्स बनाते हैं और आपस में खेलते हैं, जैसे चोर और पुलिस आपस में फाइट करते हैं उस तरह से ये लोग ग्रुप बनाते हैं बच्चे। और उनके पास कैसा आर्म रहता है, हथियार क्या रहता है उनके पास, आर्म मतलब हथियार, कैसा हथियार रहता है, बाईसाइकिल पंप्स, बाईसाइकिल पंप जिससे कलर निकलता है, है ना, कलर एक दूसरे को मारते हैं हम लोग। फिर पंप्स, वैसे पंप्स जो बांस का बना होता है, बांस का स्टेम से, बैम्बू स्टेम से बना हुआ होता है जिससे कलर निकलता है। सारे ये सारे आर्म्स जो है इससे कलर निकलता है, स्पर्टेड आउट मतलब कलर जोर से फेंकता है ये सबसे। और हम एक दूसरे को मारते हैं, जैसे चोर पुलिस खेलते हैं उसी तरह से ऐसा हम लोग ट्रीट करके गेम बनाते हैं। होली के टाइम पे ग्रुप बनाते हैं, गेम करते हैं और एक दूसरे के ऊपर कलर फेंकते हैं। कोई बंदूक वाला पिचकारी, कोई बाइसाइकिल पंप्स वाला पिचकारी, कोई बैम्बू स्टेम्स वाला पिचकारी ले करके एक दूसरे के ऊपर कलर फेंकते हैं। A bicycle pump was directed at Rusty. Bicycle pump जो है, एक बाईसाइकिल पंप रस्टी की तरफ घुमा दिया गया और and a jet of black water came flying on to his face. और रस्टी के तरफ जैसे ही बाईसाइकिल पंप घुमाया गया वैसे ही एक जोरदार जेट ऑफ ब्लैक वाटर, काला पानी जो है उसके चेहरे पे उड़ करके गिरने लगा। Rusty could not see for a moment. कुछ पल के लिए रस्टी को कुछ दिखाई नहीं देने लगा। आपने होली तो आपने खेला होगा तो आपको पता ही होगा, जैसे ही अचानक से कोई मुंह पे कलर मार देता है पिचकारी से तो आपको कुछ नहीं दिखाई देता। वैसे ही रस्टी के मुंह पे कोई बाईसाइकिल पंप यूज़ करके उसके मुंह पे ब्लैक कलर फेंक दिया, ठीक है। तो रस्टी को अचानक कुछ पल के लिए कुछ दिखाई नहीं देने लगा। And was left in great confusion. और रस्टी काफ़ी कंफ्यूज हो गया, कुछ दिख नहीं रहा उसको। Then a horde of children attacked him from all sides. और एक बहुत मतलब चिल्ड्रन का ग्रुप, चिल्ड्रन का भीड़ जो है, होर्ड मतलब बच्चों का ग्रुप, क्राउड, बच्चों का जो ग्रुप है वो उसके ऊपर, रस्टी के ऊपर अटैक कर दिया चारों साइड से। Squirting colourful liquid out from their pumps. और सबके पास ग्रुप में जो बच्चे थे जो अटैक किए उनके पास पंप्स थे, मतलब पिचकारी थे, और सबने अटैक कर दिया रस्टी के ऊपर चारों तरफ से और पिचकारी मार रहा सब कोई उसको। स्क्वीटिंग मतलब जोर से उसको कलर या पानी फेंक रहा है उसके ऊपर पिचकारी के ज़रिए से। Rusty's shirt and pyjamas were drenched through. Rusty का जो शर्ट था और पैजामा था वो पूरा पूरा भीग चुका था। ड्रेंच्ड, ड्रेंच का मतलब क्या होता है, पूरे तरह से पानी में एकदम सराबोर, कलर में सराबोर हो जाना, भीग जाना, चपाचप। जब भीग जाते तो उसको बोलते हैं हम लोग ड्रेंच हो जाना। तो रस्टी का जो कपड़ा और पैजामा था, शर्ट और पैजामा, वो पूरे तरीके से ड्रेंच्ड हो गया, मतलब पूरा भीग गया एकदम। They stuck to his skin, और उसके स्किन में वह कपड़ा भीग करके चिपकने लगा। Then someone gripped the end of his shirt. तो अचानक किसी ने उसके कपड़े, उसके शर्ट को ग्रिप्ड किया। ग्रिप्ड का मतलब क्या होता है? ग्रिप्ड का मतलब होता है कस के पकड़ लेना। किसी ने रस्टी के कपड़े को, शर्ट को ग्रिप कर लिया, मतलब अचानक से कस के पकड़ लिया। The stranger tugged at it until it tore and came away, और वो तब तक उसको पकड़ा रहा, जकड़ा रहा, जब तक उसका शर्ट जो है वो फट नहीं गया, है ना। Dust was thrown on boy, बहुत डस्ट, डस्ट जो है, पाउडर जो है, कलर का जो पाउडर होता है जिसको डस्ट बोला जा रहा है यहाँ पे, वो उस लड़के पे मतलब फेंका जा रहा है। Dust was thrown on the boy, मतलब रस्टी के ऊपर, on his face and body, उसके फेस पे, उसके बॉडी पे, रफली एंड विथ फुल फोर्स, पूरे रफ तरीके से उसके ऊपर कलर को, डस्ट को फेंका जा रहा है। कलर डस्ट को मतलब अबीर या फिर गुलाल जो जिसको बोलते हैं, अबीर खेलते हैं जो हम लोग, पाउडर कलर जो होता है उसको पूरा जोर से एकदम उसके ऊपर थोपा जा रहा है, पूरा रगड़ा जा रहा है, रफली उसको लगाया जा रहा है पूरे ताकत के साथ। रस्टी को पकड़ के सब मिल करके उसको लगा रहा है रस्टी को। स्लोली हिज आईज क्लियर्ड, धीरे धीरे उसका आँख जो है वो क्लियर हुआ। He blinked and looked wildly at the group of boys, वो अपना आँख क्लियर किया और पलक झपका और झपक करके वो एकदम बहुत मतलब नाराज़गी के साथ उन लड़कों के लड़कों के ग्रुप को देखा। एंड गर्ल्स, और उसमें वो जो ग्रुप ऑफ बॉयज़ था, सिर्फ बॉयज़ ही नहीं था उस ग्रुप में, उस, उस ग्रुप में गर्ल्स भी था। Group of boys and girls who cheered and danced in front of him, जो वो जो ग्रुप थे वो लोग पूरे उसके सामने में, रस्टी के सामने में उसको कलर पोतने के बाद पूरा डांस कर रहे थे, इंजॉय कर रहे थे वो लोग, है ना, चीयर कर रहे थे। His mouth seemed full of dust too and he began to spit, और उसका मुंह जो है पूरा, वो रस्टी का मुंह जो था वो पूरा डस्ट से भर चुका था और वो वहाँ पे थूकने लगा, थूकने स्टार्ट कर दिया क्योंकि उसके मुंह के अंदर डस्ट घुस गया था। तो होली में भी हम लोग ये एक्सपीरियंस किए होंगे, हम लोग तो काफ़ी एक्सपीरियंस किए हैं। जब होली खेलते तो हमारे मुंह में भी कलर चला जाता है बहुत, जब रफ होली खेला होता है, कोई पीछे से कलर डाल देता है, कोई आगे से कलर डाल देता है, मुंह पे फेंक देता है, तोप देता है एकदम। तो हम लोग कैसे मुंह में भी पाउडर चला जाता है या कलर चला जाता है तो हम लोग थूकने लगते हैं, तो वैसे ही रस्टी भी थूकने लगा। देन वन बाई वन, एक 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 करके रणबीर फ्रेंड अप्रोच्ड रस्टी, फिर एक एक करके रणबीर का जो दोस्त है, एक एक करके, then one by one Ranbir friends, Ranbir का जो दोस्त है वो रस्टी के पास पहुंचा। Gently they rub dust on the boy's cheeks and embraced him, और प्यार से जेंटली वो लोग क्या किए, रणबीर के दोस्त लोग क्या किए, रस्टी के जो गाल पे ये लगा हुआ था, कलर लगा हुआ था, उसको वो लोग थोड़ा सा जेंटली रब किया और उसको इम्ब्रेस कर लिया, गले लगा लिया। They were like colourful demons, और वो लोग जो हैं वो पूरा कलरफुल भूत के जैसा दिख रहा था, डेमन्स राक्षस की तरह दिख रहा था, एकदम काला दिख रहा होगा या फिर कोई कलर दिख रहा होगा, पूरा वो चेहरा तो पहचान में ही नहीं आ रहा था, सब कलरफुल हो गए थे और एकदम राक्षस की तरह, डेमन्स की तरह दिख रहे हैं, भूत की तरह। And Rusty could not could not distinguish one from other, और रस्टी को समझ में नहीं आ रहा कि कौन यहाँ पे, कौन कौन है यहाँ पे, किसी को पहचान ही नहीं पा रहा, डिस्टिंग्विश नहीं कर पा रहा, अंतर नहीं पता कर पा रहा, क्योंकि सबके मुंह में पूरा कलर पोता हुआ है। रणबीर सेड, रणबीर कहता है, now you are one of us, अब तुम हम में से ही एक जैसे बन गए, हमारे जैसे ही बन गए। कम रस्टी, Rusty went with him and the others. और जैसे ही वो बोला कि तुम मेरे, अब मेरे जैसा बन गए, रणबीर ने कहा रस्टी को कि अब तुम्हारे ऊपर भी कलर लग गया, अब तुम मेरे जैसे बन गए हो, चलो चलते हैं। तो रस्टी भी उन लोगों के साथ चल दिया। उसके बाद सूरी इज हाइडिंग, सूरी भी एक लड़का का नाम है, सूरी छुप रहा था। Cried someone, Suri is hiding cried someone, किसी ने चिल्लाया सूरी इज हाइडिंग, मतलब उस ग्रुप में से कोई चिल्ला रहा है कि अरे सूरी छुप रहा है, सूरी छुप रहा है। He has locked himself in his house and won't play Holi, और वो अपने आप को अपने घर में कैद कर लिया, लॉक कर लिया और वो होली नहीं खेलने वाला है। Well he will play said Ranbir. Ranbir कह रहा कि हाँ वो तो खेलेगा ही Holi, even if we have to break the house down, अगर हम लोगों को घर भी तोड़ना पड़ जाए तो भी हम लोग तोड़ देंगे, लेकिन उसको खेलना तो पड़ेगा। Suri who dreaded Holi, Suri जो था जो होली से काफ़ी डरता था, घबराता था, ड्रेडेड चिंतित था वो, had decided to spend the day in a state of in a state of siege, मतलब वो डिसाइड कर लिया था कि पूरा दिन जो है, होली का दिन जो है वो कैद होकर के बिताएगा, पूरा कैद होकर के बिताएगा, माने घर के अंदर में, वो बाहर निकलेगा ही नहीं। स्टेट ऑफ सीज मतलब ये होता है। He had set up camp in his mother's kitchen, वो अपने मदर का किचन में ही डेरा डाल चुका था, मदर के किचन में ही छुपा बैठा था। Where there there were provisions enough for the whole day, जहाँ पे उसको खाने के लिए प्रोविजंस, खाने के लिए बहुत सारी चीज़ें पूरे दिन भर के लिए मिलने को था, है ना, इसीलिए वो किचन में जाके छुपा था। He listen to his playmates calling him from the courtyard, वो अपने प्लेमेट्स, अपने दोस्तों के लिए, दोस्तों का आवाज़ सुन रहा था, जो लोग बाहर से चिल्ला रहे थे कोर्टयार्ड से, मतलब आंगन से, उस तरह से उस तरफ आंगन जो था वहाँ से वो लोग चिल्ला रहे थे कि सूरी बाहर आओ, होली खेलना है। लेकिन सूरी सबका बात सुन रहा था, लेकिन बाहर आ ही नहीं रहा था, वो छुपा हुआ था। जैसे कि हम लोग अपने लाइफ में भी देखते हैं कि कोई हमारा फ्रेंड घर में छुपा रहता था, हम लोग उसको खींच करके बाहर निकालते हैं होली में और फिर उसके ऊपर कलर डाल के खूब सारा मस्ती करते हैं। He ignored their invitations, jeers and threats. तो सूरी क्या करता है कि उन लोगों का इनविटेशन, वो लोग जो बुलाता है, उन लोग जो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाता है, उसको बेइज्जती करता है, उल्टा पुल्टा बोलता है, है ना, तो ये सूरी जो है उन लोगों का बात को इग्नोर कर देता है और बाहर ही नहीं निकलता। The door was strong and well barricaded, और उसका दरवाज़ा जो था वो काफ़ी स्ट्रांग था और अच्छे से बैरिकेटेड था, बंद था, है ना। He settled himself under a table and flipped the pages of a journal, और वो एक टेबल के नीचे छुपा हुआ बैठा हुआ था और एक जर्नल, एक जो मैगजीन होता है वो सब वो पलट रहा था, पेजेस पलट रहा था। But the youths outside were Not going to miss the pleasure of discomfiting Suri. बाहर जो यूथ्स थे, जो बच्चे थे, वो लोग इस माने सूरी को परेशान किए बिना वो लोग छोड़ने वाले तो थे ही नहीं। वो लोग उसको कलर देने वाले ही थे, वो लोग डिसाइड कर लिए थे, बहुत जिद्दी थे वो लोग। So they acquired a ladder and made their entry into the kitchen by the skylight. इसीलिए वो लोग एक सीढ़ी का जुगाड़ किए, एक सीढ़ी लेकर के आए, लैडर सीढ़ी जो लेकर के आए और वो लोग किचन के ऊपर से ऊपर लगाए और कैसे भी करके वो लोग आसमान की तरफ से स्काईलाइट से वो नीचे उतर गए। सूरी स्क्विल्ड विथ फ्राइट, सूरी जो है पूरा दुबक गया डर के मारे वहाँ पे किचन के अंदर। The door was open, दरवाज़ा खुल गया and he was bundled out, और उसको पकड़ के सब बाहर ले गए। ये देख सकते हैं आप पिक्चर में, उसको पकड़ के उठा के बाहर ले गए। His spectacles were trampled, उसका जो चश्मा था वो नीचे गिर गया और किसी के पैरों के नीचे आने के वजह से उसका चश्मा भी पूरा चकनाचूर हो गया। माई ग्लासेज ही स्क्रीम, वो चिल्लाया, अरे मेरा चश्मा, मेरा चश्मा, वो चिल्लाया। You have broken them, तुम लोग मेरा चश्मा तोड़ दिए, सूरी ऐसा चिल्ला रहा है। तो कोई बच्चा वहाँ से बोल रहा है, you can afford a dozen, a dozen pairs, jeered one of the boys. उन बच्चों में से कोई बहुत ही हार्शली, कोई बहुत ही मतलब जोर से चिल्लाया, उसको धमका करके बोला कि तुम एक दर्जन और, एक दर्जन पेयर और ख़रीद सकते हो ऐसे चश्मे, ठीक है। Rusty could not help pitying the boy, और रस्टी जो था वहाँ पे, रस्टी भी उसी ग्रुप में था, है ना, रस्टी को भी उस ग्रुप ने कलर दिया था और कलर दिया तो रस्टी को भी वो अपने ग्रुप में वो लोग शामिल कर लिया था। लेकिन यहाँ पे ये रस्टी जो है ये भी सूरी का मदद नहीं कर पाया। रस्टी उस ग्रुप में था लेकिन रस्टी का मदद नहीं, रस्टी जो है उस बॉय का, वो, वो जो बॉय है सूरी, उसका मदद नहीं कर पाया। यहाँ पे ये लाइन क्यों बोला गया, ये क्वेश्चन में भी पूछा गया है, रस्टी उन लोगों को मदद क्यों नहीं, उन बॉय का क्यों मदद नहीं कर पाया, ऐसा क्यों कहा गया है यहाँ पे लाइन पे? क्योंकि मे बी रस्टी जो है वो बहुत हेल्पफुल होगा, बहुत सीधा साधा बच्चा होगा, ठीक है, रस्टी सबका हेल्प करता होगा, लेकिन इस जगह पे सूरी का हेल्प वो नहीं कर पाया। मे बी रस्टी भी डरा हुआ था क्योंकि रस्टी को भी सब लोगों ने घेर करके चारों तरफ से कलर पोत दिया है, उसको एकदम ये कर दिया, परेशान कर दिया कलर दे करके, पूरा एकदम डेमन बन जैसा लुक दे दिया उसको भी, रस्टी को भी। तो रस्टी को भी पता था कि ये लोग सारे ग्रुप में ज़्यादा लोग हैं, इसके जैसा मेरे पास पावर नहीं है, अगर मैं विरोध करूँगा और सूरी का मदद करने जाऊँगा तो ये लोग फिर से मुझे फिर से और कलर पोत देंगे, या फिर मैं इन लोगों से अभी नहीं लड़ पाऊँगा, मैं भी ऐसा होगा। इसीलिए लास्ट लाइन में ये कहा गया कि Suri, Rusty could not help pitying the boy, मतलब वो जो तरसता हुआ बच्चा था सूरी, तड़पता हुआ बच्चा था, ये जो देख रहे हो हेल्पलेस, इसको सब मिल करके कलर दे दिया, घर से निकाल करके पटक के एकदम, है ना, तो <laughs> इसको रस्टी हेल्प नहीं कर पाया, ये लास्ट लाइन में बोला गया। तो रस्टी में भी हेल्पफुल लड़का होगा, इसलिए रस्टी का नाम लिया गया है। तो ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है।
रस्किन बॉन्ड के द्वारा ये चैप्टर था, काफ़ी अच्छा था और शॉर्ट स्टोरी था। मुझे याद आ गया अपने बचपन के भी दिन जब हम लोग होली खेला करते थे बचपन में। आई होप कि आप लोग ऐसे ही इंजॉय करते होंगे होली में भी। तो आप लोग कमेंट करके भी ज़रूर शेयर कीजिए कि कैसे आप लोग होली खेलते हैं अपने दोस्तों के साथ, और वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना भूल मत जाइए चैनल को। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब क्वेश्चन आंसर लेकर के मैं आऊँगा। तब तक के लिए गुड बाय।